36 गड़ के रामानुजगंज में बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के नवीन स्विक्रत भवन का भूमी पूजन तथा शिलान्यास किया गया सर्गुजा विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष सथा रामानुजगंज विधायक ब्रहस्पती सिंग के एकर कमलो से यह शिलान्यास का कारिय किया गया रामानुजगंज नगर के पंचायत के शेत्र में तरेपन वर्षों से शासकी अबालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय कर संचालन किया जा रहा है संचालन विद्यालय में वर्तमान में दस कक्षाएं दो प्रियोग शाला स्टाफ रूम वा कारियाल अकष है लंबे समय से स्कूल के लिए यात्रीक भवन की मांग की जा रही थी जो अब पूरी होने जा रही है नए स्विक्रत भवन में आठ कक्षाएं दो प्रियोग शाला एक कारियाल ले वहीं स्टाफ रूम तुथा प्रचार ये कक्ष भी शामिल है जिसकी लागत एक करोड इकीस लाग सत्रा हजार रुपए है नया भवन बनने से चात्रों को सर्व सुविधा युक्त कक्षाओं के साथ प्रियोग शाला भी मिल जाएंगे जो चात्रों के शैक्षनिक विकास में सहायक सिद्ध होगा इस अफसर पर विदायक ब्रहस्पति सिंग ने कहा कि विद्याले के लिए अतिरिक्त भवन की मांग पूरी हो रही है इसका निर्मान कारिया जल्द ही प्रारंब हो जाएगा चात्रों के भविश्य को देखते हुए यह महतपूर्ण कदम उठाया गया है जिससे स्कूल प्रबंदक एवं छात्रों की समस्याय दूर होगी इस अफसर पर कलेक्टरिस शाम धावडे नगर पंचायत रामान उजगंज अध्यक्ष रमन अग्रवाल जिला शुक्षा अधिकारी B1 का अधिक्षक अभियंता लोक निर्मान विभाग N1 का सहीत अधिकारी कर्मचारी उपस्थित रहे बलरामपूर से सम्वाद दता आजय कुश्वाह की रिपोर्ट इस बात का बार-बार शिकायद करते थे कि नए बिल्डिंग बन रहे हैं बहुत चकाचक बन रहा है टायल से लग रहे हैं और हमारी पुरानी बिल्डिंग पढ रहे बिल्डिंग हमारे तियार हो जाएंगे और जो आध्यूनिक पढ़ाई भी होते हैं जो काप कम्प्यूटराइज पढ़ाई और सारे से चीजिए यह सब के सब इस बिल्डिंग के अंदर पढ़ाई होगा और हम लोग ते ही चाहेंगे कि इस बिल्डिंग से लड़के बहुत तक जाएं और यह काफी फले फुले आगे बढ़ें इस उते से इसको शुरूब करें ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेयर और सब्सक्राइब करें घंदेवादी करें हैं अंदेवादी कर दो कर दो कर दो कर दो को दो झाल झाल झाल